बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम जो है ug 1st semester के एडमिशन को लेकर के बात करने वाले। जो भी छात्र एवं छात्राओं का नाम जो है 1st merit list में आया है 2024 से 28 सेशन के लिए, ग्रेजुएशन एडमिशन के लिए, तो आपका जिस कॉलेज में नाम आया है उसमें जा कर के एडमिशन आपको कैसे लेना है, कौन से डॉक्यूमेंट साथ में लेकर के जाने हैं, कितनी फ़ीस लेकर के जानी रहेगी, ये सभी जानकारी आपको आज के इस वीडियो में हम देने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा। साथ ही जिन स्टूडेंट को जो मेरिट लिस्ट नहीं दिख रहा था कल से वो काफ़ी ज़्यादा परेशान थे, तो मैंने आपको पहले भी बोला था, जो स्टूडेंट ने पर्सनली कांटेक्ट किया था कि आपको वेट करना पड़ेगा। यूनिवर्सिटी जो है वेबसाइट को अपडेट कर रही थी। यूनिवर्सिटी ने वेबसाइट को अपडेट करते हुए कुछ चीज़ों का जो है बदलाव किया है। जो चीज़ें बदली है वो हम आपको बताएंगे। हालांकि आपको जो है कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी है और बातों को ध्यान से सुनना है। तो हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जिससे कि आने वाले समय में एक एक अपडेट आप सभी तक जो है टाइम टू टाइम पहुंचते रहे। और एडमिशन के बाद एग्जामिनेशन कब होगी, इंटरनल एग्जामिनेशन में कितने मार्क्स चाहिए, ये सभी जानकारी आपको जो है हमारे तरफ से दिए जाते रहेंगे। इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके ज़रूर रखिएगा। अभी देखिए, आपको अगर मेरिट लिस्ट में अपना नाम देखना है, नहीं दिख रहा था, तो आपको कैसे देखना है, तो सबसे पहले ClickToday सर्च करिएगा अपने मोबाइल के ऊपर। पहला जो वेबसाइट आएगा उसके ऊपर आपको क्लिक करना रहेगा। क्लिक करने के बाद जो है नीचे स्क्रॉल करते हुए आना रहेगा। लेटेस्ट में आप यहाँ पे देख रहे हैं brabu ug 1st merit list 2024 से 28, इसके ऊपर आपको क्लिक करना रहेगा। क्लिक करने के बाद आपको आगे बढ़ना रहेगा। जैसे ही आप आगे बढ़िएगा तो आपको कुछ इस प्रकार का जो है सभी सब्जेक्ट का जो है मेरिट लिस्ट लगा हुआ दिखाई देगा। अब आप व्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको जो है कुछ, अ, मेल के ऑप्शंस, अ, पूछे जाएंगे, कहे जाएंगे कि आप अपना कोई एक मेल चूज़ करिए। उस मेल के थ्रू जो है आगे प्रोसीड करके आप जो है ड्राइव से जो है डाउनलोड कर सकते हैं अपना मेरिट लिस्ट। अब यूनिवर्सिटी ने जो है सारे मेरिट लिस्ट को ड्राइव पे डाल के उसका लिंक जो है यहाँ पे लगा दिया है, जिसके थ्रू आप देख सकते हैं। तो अगर आप व्यू पे क्लिक करते हैं तो कोई एक मेल का ऑप्शन आएगा। हम आपको मेल का ऑप्शन भी दिखा देते हैं कैसे मेल का ऑप्शन आपको आएगा। लाइक हम एक मार्केटिंग का करते हैं, जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमें मेल के ऑप्शंस मिलने शुरू हो जाएंगे। किसी एक मेल को हमको चूज़ करके जो है ओके करके आगे बढ़ जाना रहेगा। जैसे ही आगे बढ़ेंगे ओपन डॉक्यूमेंट जो है होने लगेगा। मार्केटिंग का जितना भी यहाँ पे मेरिट लिस्ट आ रखा है, जिन जिन स्टूडेंट का नाम आ रखा है, वो सभी जो है अपना यहाँ पे मेरिट लिस्ट देख सकते हैं। ठीक है, आप बाई सर्च भी जा सकते हैं। बाई सर्च में भी आप यहाँ पे अपना एप्लीकेशन नंबर डालेंगे तो सर्च में दिख जाएगा। अभी क्या करना है, मान लीजिए जहाँ पर कि आपका मेरिट लिस्ट में नाम है, ठीक है, जिस कॉलेज में भी आपका नाम है, आपको क्या करना है, उस जगह का स्क्रीनशॉट ले लेना है। ठीक है, स्क्रीन लाइक मान लीजिए कि ये लक्ष्मी कुमारी का है, ठीक है, इसको आप थोड़ा हाईलाइट कर लीजिएगा। हाईलाइट करने के बाद जो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसका प्रिंट आउट निकलवा लीजिएगा। यही प्रिंट आउट निकलवा करके जब अपने कॉलेज में आप जाइएगा तो दिखाइएगा कि हाँ हमारा इस कॉलेज में जो आया है मेरिट लिस्ट में नाम, हमको एडमिशन करवाना, तो एडमिशन होगा। साथ ही आपको हम बता देना चाहते हैं कि आपको अपना ऑनलाइन आवेदन वाला जो फॉर्म का जो फाइनल प्रिंट जो निकला था ना, वो भी आपको लेकर के जाना रहेगा। बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे हैं कि सर हमारे पास तो फाइनल प्रिंट है ही नहीं, तो फिर कैसे होगा? तो आपको डाउनलोड कर लेना है, सिंपल सी बात है। लॉगिन आईडी आपके पास है, आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए क्या करना है, अगर आपके पास लिंक नहीं है तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस लिंक को लगा दूंगा। हालांकि वेबसाइट के थ्रू आपको कैसे करना है, यहाँ सर्च पे आइएगा, ug admission लिखिएगा और सर्च करिएगा। ug admission जैसे लिखिएगा तो आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए आना रहेगा। नीचे स्क्रॉल करके आइएगा तो आपको ug admission 2024 वाला जो है ओपन करना है। यहाँ पे देख रहे हैं bihar graduation admission apply online, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए आना है। bihar university muzaffarpur का ये है। यहाँ पे आप जो है अप्लाई लिंक जो आपको दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है, क्लिक here पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक here पे क्लिक करिएगा आपको नीचे स्क्रॉल करते आना है और साइन इन पे क्लिक करना है। इस साइन इन वाले ऑप्शन पे जाके आपका जो एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड आपने जो जनरेट किया था उससे आपको लॉगिन कर जाना रहेगा। लॉगिन करिएगा, फाइनल जो आपका इंटीमेशन लेटर है वो डाउनलोड हो जाएगा और उसी इंटीमेशन लेटर को आपको जो है लेकर के साथ में जाना है और मेरिट लिस्ट में जहाँ पे आपका नाम है उसका स्क्रीनशॉट प्रिंट आउट लेकर के जाना है। ये दोनों प्रिंट आउट तो हो गया। अब इसके बाद हम बात करते हैं कि बहुत सारे कॉलेज में क्या-क्या जो है डॉक्यूमेंट्स मांगे जा रहे हैं, कितनी फ़ीस मांगी जा रही है, ये हम आपको इस वीडियो में बता रहे हैं। तो अभी बने रहिएगा वीडियो में। तो देखिए ये एक राज नारायण महाविद्यालय हा, हाजीपुर वैशाली का जो है यहाँ पे नोटिस दिख रहा है हम सभी को। इसमें बताया कि सी वी सी एस आधारित चार वर्षीय स्नातक विज्ञान कला वाणिज्य प्रथम सेमेस्टर सत्र 2024 से 28 में नामांकन यू एम आई एस द्वारा जारी प्रथम मेधा सूची में जो है चयनित छात्र एवं छात्राओं का नामांकन महाविद्यालय में दिनांक आठ छः दो हज़ार चौबीस से चौदह छः दो हज़ार चौबीस तक, यानी आज से जो है चौदह तारीख तक एडमिशन होगा। ऐसे ही हर कॉलेज नोटिस निकालेगी। फ़र्स्ट मेरिट लिस्ट में अगर आपका नाम आया है, अगर आप सोच रहे हैं कि हम उस कॉलेज में एडमिशन ना लेके दूसरे कॉलेज में एडमिशन ले, ऐसा पॉसिबल है तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। आपका जिस कॉलेज में नाम है उसमें एडमिशन पहले पहले ले लीजिए, बाद में आपको परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं कि कॉलेज अच्छा नहीं है, हमको पसंद नहीं है के चक्कर में छोड़ देते हैं। और छोड़ने के कुछ ऐसे कारण भी हम आपको बताएंगे। जब आप छोड़ दीजिएगा तो आपको लास्ट में स्पॉट एडमिशन का मौका मिलेगा, तो आप अपने नियरेस्ट किसी भी कॉलेज में जाकर एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन उसमें आपको फ़ीस ज़्यादा चार्ज किए जा सकते हैं, मनमाना पैसा लिया जाता है। तो देखिए यहाँ पे बताया गया है कि स्टूडेंट को वेबसाइट पे जाकर के डेटा कलेक्शन फॉर्म जो है डाउनलोड कर लेना है। फॉर्म का फ़ीस डिटेल्स जो है वहीं पे दिख जाएगा और स्टूडेंट को जो है फ़ीस उसी के अकॉर्डिंग भरना है। और फॉर्म के साथ जो है कागजात कौन से कौन से लगाने हैं, तो डॉक्यूमेंट कौन से कौन से हैं, तो ऑनलाइन आवेदन की हार्ड कॉपी, आप जो ऑनलाइन आवेदन किए हैं यू एम आई एस वाला जो आपको मैंने बताया है लॉगिन करके निकालना है, वो उसका फाइनल प्रिंट निकाल लेना है। और आपको जो है अपना बारहवीं का अंक पत्र यानी कि आपका जो है मार्कशीट वो आपको लेना है। अगर आपके पास ओरिजिनल नहीं है तो जो ऑनलाइन वाला मार्कशीट है उसी के बेसिस पे आपका एडमिशन किया जाएगा। C L C T C, रही बात टी सी की, तो टी सी आपको तब तक नहीं मिलता है जब तक कि आपका रिजल्ट पूरा मिल नहीं जाता है, ठीक है। तो आपको जो टी सी स्कूल से अभी नहीं मिला होगा तो कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट या स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट इसको हम कहते हैं, अभी एस एल सी कहा जाता है, एसएलसी अगर आपको नहीं मिला होगा तो आपको कुछ नहीं करना है, वहाँ पे बोल देना है कि अभी एसएलसी नहीं मिला है, जब मिलेगा तो हम जमा कर देंगे हार्ड कॉपी में। आधार कार्ड की एक छाया प्रति यद और आपका जातीय प्रमाण पत्र अगर लागू होता है तो, अगर आप एस टी, एस सी और ओ बी सी से आते हैं तो आपको जातीय प्रमाण पत्र जमा करने की ज़रूरत है। मूल सी एल सी यानी कि ओरिजिनल टी सी आपको कहा जा रहा है, एवं प्रवंजन प्रमाण पत्र अन्य बोर्ड, यानी कि आपको माइग्रेशन मांगा जा रहा है। अगर अन्य बोर्ड के कोई छात्र है, अगर सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट है तो आपसे जो है ओरिजिनल माइग्रेशन मांगा जा रहा है, ठीक है। सीबीएसई के स्टूडेंट का ओरिजिनल माइग्रेशन रखवाया जाएगा, हालांकि बिहार बोर्ड को माइग्रेशन देने की किसी भी प्रकार की ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि वो बिहार बोर्ड से ही बिहार बोर्ड में आ रहा है, ठीक है। तो ये हो गया। सीबीएसई बोर्ड वाला अपना माइग्रेशन जमा करेंगे, नहीं होगा तो वहाँ पे बता देंगे। और दो अतिरिक्त पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो जो है आपको साथ में रखने होंगे, जो कि वहाँ पे फॉर्म के ऊपर चिपकाने रहेंगे। छात्र डाटा कलेक्शन फॉर्म से जो फॉर्म को भरेंगे और सत्यापित करवाएंगे, जो कर्मियों का नाम बताया गया है, कॉमर्स, साइंस और आर्ट्स का जो भी है वो बताया गया है कि किस किस से कराना है। और छात्र नामांकन आवेदन प्रपत्र की जो है जांच के बाद जो है एडमिशन फ़ीस चार्ट के अनुकूल जो है शुल्क ऑनलाइन महाविद्यालय के वेबसाइट पर भुगतान कर जो है रसीद जो है हार्ड कॉपी वो भी जो है आवेदन के साथ जो है संलग्न करेंगे। और वेरीफाई वगैरह कराने के बाद आपका जो डिटेल्स है वो सत्यापित कराने के बाद अगर सही पाया जाता है तो आपका एडमिशन स्वीकार कर लिया जाएगा। अब चलिए हम फीस के ऊपर लिए चलते हैं, फॉर्म के ऊपर लिए चलते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमको आर्यन कॉलेज हाजीपुर वैशाली का जो है डेटा कलेक्शन फॉर्म जो दिख रहा है, जिसमें कि स्टूडेंट को सबसे ऊपर में भरना होगा सेशन में 2024 से 28। और यहाँ पे आप देख रहे हैं B A B S C B com part one part two part three लिखा है, जहाँ पर कि इनको U G first semester second semester लिखना चाहिए, हालांकि इससे कोई दिक्कत नहीं है। एप्लीकेंट का यहाँ पे एप्लीकेशन पहले नंबर लिखना होगा, उसके बाद एप्लीकेंट का अपना नाम लिखना होगा, उनके फादर का नाम, मदर का नेम, उसके बाद date of birth, subject offered, कौन से कौन से सब्जेक्ट जो उनको ऑफर्ड किए जा रहे हैं, ये सब आपको कॉलेज में पूछ करके भरना होगा। फोटो यहाँ पे आपको चिपकाना रहेगा। फिर आपका दसवीं बारहवीं का जो है यहाँ पे डिटेल्स भरवाया जा रहा है, पार्ट वन पार्ट टू और अदर आपको छोड़ देना रहेगा खाली ही। और जेंडर में जो आपका रहेगा वो सेलेक्ट कर लेंगे, कैटेगरी आपका जो रहेगा वो सेलेक्ट कर लेंगे, मेट्रिकुलर स्टेट मतलब यहाँ पे मैरिटल स्टेटस आप सेलेक्ट कर लेंगे, रिलीजन जो रहेगा, ईमेल एड्रेस, एड्रेस अपना पूरा भरेंगे, अमाउंट, रिसीप्ट नंबर और डेट, ये आपको तब भरना रहेगा जब आप पेमेंट कर दीजिएगा। उसके बाद बैंक अकाउंट डिटेल्स, यहाँ पे name of the account holder यानी कि जिसके थ्रू पेमेंट किया गया है वो सभी डिटेल्स यहाँ पे आपको भर के देना रहेगा कि हाँ मैंने इस अकाउंट से पेमेंट किया, I F S C code मेरा इतना है, place, date, signature of candidate, ये सब आपको देना रहेगा। यहाँ पे ध्यान रखिएगा सत्रह नंबर पॉइंट जो है बोला गया account details of the candidate for refundment if applicable, अगर ज़रूरत पड़ती है तो यहाँ पे आपको अपना देना रहेगा अकाउंट, अपना आप दे सकते हैं या फिर जिस अकाउंट से आपने पेमेंट किया वो भी। अब कैफ़े वाले का अकाउंट मत दे दीजिएगा, अपना ही अकाउंट दीजिएगा, ये मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ठीक है। अभी देखिए फ़ीस यहाँ पे बताया गया है, फ़ीस में यहाँ पूरा का पूरा बता दिया गया है कि फैकल्टी में यहाँ पे साइंस है, बाई और में पीसीएम यानी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स जिनका होगा जनरल एंड बीसी टू वालों का, यहाँ पे अकाउंट टू दो सौ चार लिखा हुआ है, कोड होगा इनका, बत्तीस सौ प्लस दो सौ पचहत्तर प्लस डेढ़ सौ रुपये। यहाँ पे बिहार बोर्ड वाले के लिए छत्तीस सौ उन्यासी रुपया लग रहा है और अदर बोर्ड वाले के लिए अड़तीस सौ उनतीस रुपया लग रहा है। तो ये आप देख सकते हैं B C one, S C S C S C और एस टी वालों के लिए जो है बत्तीस सौ प्लस दो सौ पचहत्तर प्लस डेढ़ सौ, चौंतीस सौ पचहत्तर और अदर बोर्ड वाले के लिए छत्तीस सौ पच्चीस रुपया लग रहा है। इसी प्रकार से आप बाकी फ़ीस का विवरण देख सकते हैं। अब मैं आपको बता दूं, जो स्टूडेंट सेल्फ फिनेंसिंग कोर्स में एडमिशन लेने वाले हैं या जो छात्र एवं छात्राएं सेल्फ फिनेंसिंग में लेने वाले हैं, छात्र का तो नहीं कहेंगे लेकिन छात्रा जो सेल्फ फिनेंसिंग में एडमिशन लेने वाली है उनको एक बहुत बड़ा लॉस का सामना करना पड़ सकता है। वो लॉस क्या है, तो आपको मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना का जो राशि मिलता है वो नहीं मिल पाएगा, उससे आप वंचित हो जाइएगा क्योंकि इसको अभी तक क्या अप्रूवल नहीं दिया गया है बिहार गवर्नमेंट की तरफ से और शिक्षा विभाग की तरफ से। तो जो भी इसमें एडमिशन लेंगे, यहाँ देखिए क्लियर लिखा है self financing course, commerce, sociology, geography, home science and music, इन सभी छात्राओं को जो है नहीं मिलेगा पचास हज़ार, ठीक है, जो भी इसमें नामांकन लेने जा रही है। तो यहाँ पे आप ड्रॉप मार सकती हैं, इस कॉलेज में एडमिशन ना लेके स्पॉट राउंड का वेट करके आप जो है अपना स्पॉट राउंड में किसी अदर कॉलेज में एडमिशन ले सकती है जहाँ पर कि ये सेल्फ फिनेंसिंग नहीं एफिलिएटेड कोर्स चलता हो, ठीक है। ये बहुत बड़ा जो झोल है ये आपको कोई नहीं बताएगा, लेकिन मैं शुरू में ही एडमिशन के टाइम बता दे रहा हूँ। बहुत सारे कॉलेज में सेल्फ फिनेंसिंग के तौर पे बहुत सारे कोर्सेज चलते हैं, तो इसकी जानकारी आपको अपने कॉलेज से प्राप्त करनी होगी। अगर आपसे कोई अंडरटेकिंग फॉर्म भरवाया जाता है, अंडरटेकिंग में वही है कि मैं इसमें लेना चाहती हूँ एडमिशन और मुझे अगर सरकार के द्वारा लाभ नहीं दिया जाएगा तो मुझे इससे कोई आपत्ति नहीं है, ये सारी चीज़ें उसमें आपसे भरवाई जाएगी। बाकी आपका चॉइस, अगर आपको इसमें एडमिशन लेना है तो ले सकते हैं। बाकी मैंने आपको सारी डिटेल्स बता दी है। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके पूछ लीजिएगा। आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए हम चलते हैं। और ऑनलाइन हर कॉलेज का नहीं भरा रहा है, किसी किसी कॉलेज में ऑफलाइन फॉर्म भी भरा रहा है, तो वो आपको अपने कॉलेज में जाना होगा जहाँ पर कि आपका नाम आया, वहीं पे आपको सारा डिटेल्स पता चल पाएगा। अतिरिक्त कोई सवाल हो तो हमसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। आगे हम और भी वीडियोज़ लाते रहेंगे अगर आपको और भी कोई जानकारी चाहिए होगी तो। तब तक के लिए चलते हैं, धन्यवाद।